देखिए, राजस्थान पशु परिचर के लिए हम लोग टॉप थर्टी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और इन सभी क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं। तो अगर आप लोगों ने इन तीस क्वेश्चंस में पच्चीस क्वेश्चंस के सही जवाब दिए तो आप लोग समझ लीजिएगा कि आप लोगों की जो तैयारी है राजस्थान पशु परिचर की वो काफ़ी हद तक अच्छी है। अगर आप चैनल पर नए हैं और पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल पर तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। सभी क्वेश्चंस के आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तो पहला क्वेश्चन हमारा रहेगा आज का, अनुवांशिकीय वर्ण का प्रयोग सामान्यतः किया जाता है। कलर को चेंज कर लेते हैं। अनुवांशिकीय वर्ण का प्रयोग सामान्यतः किया जाता है। ऑप्शन है आपके दुधारू गाय के चयन में, बी है शुष्क गाय के चयन में, डी है बछियों के चयन में, डी है सांड के चयन में। अनुवांशिकीय वर्ण का प्रयोग सामान्यतः किया जाता है दुधारू गाय के चयन में। तो ए ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। गाय में गर्भाशय ग्रीवा की लंबाई होती है चार सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर या पंद्रह सेंटीमीटर। देखिए, गाय में गर्भाशय ग्रीवा की जो लंबाई होती है ना, ये होती है दस semi. Option number C correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, सांड के वीर का औसत पीएच मान कितना होता है? पाँच पॉइंट जीरो, छः पॉइंट आठ, सात पॉइंट पाँच, आठ पॉइंट जीरो। सांड के वीर का औसत पीएच मान होता है छः पॉइंट आठ। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? ऑप्शन है आपके फ्लड कंट्रोल, we है भू क्षरण को रोकना, दूध उत्पादन, बी है nuclear warfare control. Operation flood जो है ना, ये दुग्ध उत्पादन से संबंधित है, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, फ्लेवर्ड मिल्क होता है पाश्चराइज्ड मिल्क, पाश्चराइज्ड मिल्क में चीनी एवं सुवास, पाश्चराइज्ड मिल्क में सुवास, उपयुक्त में से कोई नहीं। फ्लेवर्ड मिल्क होता है तो देखिए फ्लेवर्ड मिल्क जो होता है ना, ये पाश्चराइज्ड मिल्क में चीनी एवं सुवास होता है, तो ऑप्शन नंबर we जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखेगा, पशुओं में पीका का कारण है विटामिन बी की कमी, जिंक की कमी, विटामिन के की कमी, फास्फोरस की कमी। पशुओं में पीका का कारण क्या होता है? पशुओं में पीका का कारण फास्फोरस की कमी। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन देखेगा, अंडे की खली में कौन सा एल्कलॉइड पाया जाता है जो पशुओं के लिए हानिकारक होता है? ऑप्शंस हैं आपके कैस्पिकिन, मॉर्फिन, ग्लूकोसाइड, रिसिन तथा एल्विन। अंडे की खली में रिसिन तथा एल्विन एल्कलॉइड पाया जाता है जो पशुओं के लिए हानिकारक होता है, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, सबसे अच्छा मांस उत्पादन करने वाले सुअर की नस्ल है यॉर्कशायर, बर्कशायर, टोमवर्थ, ड्यूरोक। सबसे अच्छा मांस उत्पादन करने वाले सुअर की जो नस्ल है ना, ये है टोमवर्थ। तो जो भी बच्चे सी ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, किस विटामिन की कमी से मुर्गियों में पंख झड़ते हैं? Vitamin A, vitamin D, vitamin B, vitamin K. देखिए विटामिन बी की कमी से मुर्गियों के जो पंख है ना वो झड़ते हैं। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, विटामिन बी। अगला क्वेश्चन देखेगा, सर्वाधिक प्रोटीन पाया जाता है गाय के दूध में, बकरी के दूध में, भैंस के दूध में, भेड़ के दूध में। सर्वाधिक प्रोटीन पाया जाता है भेड़ के दूध में। C option sorry D option correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, किस विटामिन की कमी से पशुओं की आंतें सूजती हैं? Vitamin A, vitamin D, vitamin K, vitamin E. Vitamin A की कमी से पशुओं की जो आंतें हैं ना ये सूजती हैं। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस अगला क्वेश्चन देखेगा, जुगाली ना करने वाले पशुओं में बैक्टीरियल पाचन किस भाग में होता है? आमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत, इनमें से कोई नहीं। जुगाली ना करने वाले पशुओं में बैक्टीरियल पाचन जो है ना ये आमाशय में होता है, तो आमाशय आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित में से कौन सा दुग्ध क्रय करने का ढंग सबसे अच्छा है? आयतन के अनुसार, भारत के अनुसार, दुग्ध की वसा की मात्रा के अनुसार, दुग्ध की वसा एवं वसा रहित ठोस की मात्रा के अनुसार। दुग्ध की वसा एवं वसा रहित ठोस की मात्रा के अनुसार, दूध की वाश एवं वसा रहित ठोस की मात्रा के अनुसार। तो डी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, स्ट्रिप कप परीक्षण किस बीमारी में किया जाता है? क्षय रोग, गला घोटू, दुग्ध ज्वर, थनैला रोग। स्ट्रिप कप परीक्षण जो है ना, ये थनैला रोग बीमारी में किया जाता है, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, दूध के माध्यम से मनुष्य में फैलने वाली बीमारी है थनैला रोग, मेट्राइटिस रोग, टाइफाइड ज्वर, दुग्ध ज्वर। दूध के माध्यम से मनुष्य में फैलने वाली जो बीमारी है ना, ये है टाइफाइड ज्वर। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, बछड़ों में खरहरा किया जाता है चारे के तिनकों को अलग करने के लिए, किलो-, किलोनियों को अलग करने के लिए, स्वच्छ रखने के लिए, रक्त का संरक्षण करने के लिए, रक्त का संरक्षण काम करने के लिए बछड़ों में खरहरा किया जाता है। तो देखिए बछड़ों में खरहरा किया जाता है स्वच्छ रखने के लिए। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, राजस्थान में भेड़ व बकरी अनुसंधान केंद्र ये कहां पर स्थित है? जालौर, जयपुर, बीकानेर, टोंक। राजस्थान में भेड़ व बकरी अनुसंधान केंद्र ये कहां स्थित है? तो ये टोंक में स्थित है। टोंक आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, टिम्पेनाइटिस एक रोग है, जीवाणुजनित, विषाणुजनित, फफूंदजनित, आहारजनित। टिम्पेनाइटिस एक रोग है आहार जनित। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। गाइस अगला क्वेश्चन देखेगा, क्वेश्चन हमारा है, एक ग्राम वसा के ऑक्सीकरण से ऊर्जा प्राप्त होती है नौ दशमलव चालीस कैलोरी, छः दशमलव पंद्रह कैलोरी, आठ दशमलव आठ कैलोरी, चौदह दशमलव आठ कैलोरी। एक ग्राम वसा के ऑक्सीकरण से ऊर्जा प्राप्त होती है नौ दशमलव चालीस कैलोरी। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, दुधारू डेयरी पशु को प्रतिदिन कितना ग्राम खनिज लवण देना चाहिए? पच्चीस से तीस ग्राम, पचास से साठ ग्राम, अस्सी से नब्बे ग्राम, सौ से एक सौ दस ग्राम।
दुधारू डेयरी पशु को प्रतिदिन 50 से 60 ग्राम खनिज लवण देना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। सो गाइस अगला क्वेश्चन देखेगा, पशु का भोजन जो उसके जीवन निर्वाह तथा अन्य सभी आवश्यकताओं को पूरा करता है कहलाता है संतुलित भोजन, जीवन निर्वाह भोजन, उत्पादन भोजन, उपयुक्त में से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, संतुलित भोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, कौन सा खाद्य मानक संपूर्ण पाचक तत्व प्रोटीन प्राप्त ऊर्जा कैल्शियम फास्फोरस तथा कैरोटीन पर आधारित है? ऑप्शन है आपके मोरिसन का मानक, बी है कोहन का मानक, सी है आसबाई का मानक, डी है थियर का मानक। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, मोरिसन का मानक। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, खच्चर मूल किसका क्रॉस है? घोड़ी गधा, घोड़ी घोड़ा, गधी घोड़ा, इनमें से कोई नहीं। खच्चर मूल जो है ना ये क्रॉस है घोड़ी गधा। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है कि राजस्थान में सर्वाधिक पशु मेले किस जिले में लगते हैं? डूंगरपुर, जालौर, करौली, नागौर। तो देखिए राजस्थान में सर्वाधिक पशु मेले जो है ना ये नागौर जिले में लगते हैं, तो नागौर आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, बकरी का दूध सुपाच्य होता है क्योंकि कम प्रोटीन होने के कारण, वसा गोलिका छोटी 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 होने के कारण, वसा की बहुत कम मात्रा होने के कारण, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी, वसा गोलिकाएं छोटी छोटी होने के कारण। अगला क्वेश्चन देखेगा, डॉक्टर वी कुरियन किस क्षेत्र से संबंधित हैं? कृषि उत्पादन, दुग्ध उत्पादन, मत्स्य पालन, पशुपालन। डॉक्टर वी कुरियन किस क्षेत्र से संबंधित हैं? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी, दुग्ध उत्पादन। सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए सभी बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, मक्खन में सुगंध के लिए उत्तरदायी पदार्थ है? डाइएसिटिल, साइट्रेट, साइट्रिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल। ऑप्शन नंबर ए है जो सही हो जाएगा, डाइएसिटिल। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, प्रशीतन इकाई में दूध को किस तापमान पर ठंडा एवं भंडारित किया जाता है? चार से पाँच डिग्री से, आठ से दस डिग्री से, दस से बारह डिग्री से, बारह से पंद्रह डिग्री से। प्रशीतन इकाई में दूध को चार से पाँच डिग्री तापमान पर ठंडा एवं भंडारित किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कैल्शियम की अधिकतम मात्रा कितने प्रतिशत में पाई जाती है? दूध, मक्खन, सेब, पनीर। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पनीर में। लास्ट क्वेश्चन रहेगा आज का, गौ दोहन के लिए सबसे उपयुक्त विधि क्या है? मुट्ठी विधि, चुटकी विधि, अंगूठा विधि, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए गौ दोहन के लिए सबसे उपयुक्त जो विधि है ना वो है मुट्ठी विधि। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा।